हेलो दोस्तों, मेरे चैनल sukh samridhi upay में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं रुपए पैसे के बारे में आपको बहुत ही अच्छी जानकारी दूंगी, किस जगह पे आपको रखने चाहिए, किस जगह पे नहीं रखने चाहिए। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, पैसा आता है और आते ही चला जाता है, बीमारी आदियों में लग जाता है, कभी भी बरकत नहीं बनी रहती है, धन वृद्धि नहीं होती है और आता है और चला जाता है। तो आज मैं आपको ऐसा उपाय बताऊंगी जिसके से आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होने वाला है। दोस्तों, जो रुपए पैसे होते हैं वो शुक्र से संबंधित होते हैं, माँ लक्ष्मी से संबंधित होते हैं और अगर इन्हें सही जगह पर सही दिशा में नहीं रखा जाता है तो कभी भी आपके घर में बरकत नहीं होने की है। तो दोस्तों, video शुरू करने से पहले video पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बाद में आप भूल जाते हैं, और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी श्रद्धा भाव से ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, जो रुपए पैसे होते हैं वो ख़ास तौर से हमें किसी लाल कपड़े में ज़रूर लपेट कर रखने चाहिए। कभी भी आ, कुछ लोग क्या करते हैं, रुपए पैसे लाते हैं और कहीं भी उन्हें रख देते हैं, लेकिन एक निश्चित जगह होनी चाहिए रुपए पैसे के रखने के लिए। कभी भी इधर उधर आपको नहीं रखने हैं, हमेशा स्वच्छ जगह पे ही आपको रुपए पैसे रखने होते हैं। कभी थूक नहीं लगाना चाहिए। बहुत से क्या लोग करते हैं, नोट गिनते हैं और उस पर थूक लगा लगा कर गिनते हैं, कभी भी नहीं गिनना चाहिए, माँ लक्ष्मी का अपमान समझा जाता है। दोस्तों, ना इधर उधर आपको पैसे रखने हैं, आपको एक निश्चित जगह बनानी है और उसी जगह पर आपको ये पैसे रखने हैं। आपको क्या करना है, या तो आप लाल कपड़ा ले लीजिए, लाल या लाल रुमाल भी आप ला सकते हैं। अगर आपके पास कपड़ा नहीं है, एक दस बीस रुपये का रुमाल ले आइए लाल रंग का और उसमें लपेट कर आप रखेंगे तो आपको विशेष फल मिलेगा और जो अन अनावश्यक खर्चे होते हैं वो नहीं होंगे और जो बरकत है वो आपकी बढ़ती चली जाएगी। और इसमें पूरी विशेष दिशा भी बताऊंगी, कहाँ रखने हैं, कैसे रखने हैं। तो video स्किप करके बिल्कुल नहीं देखने का, नहीं तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा कि कैसे हमें अपने रुपए पैसों को रखना चाहिए। दोस्तों, रुपए पैसे जो होते हैं वो माँ लक्ष्मी से संबंधित होते हैं। अगर आप इनका आदर करोगे तो ये आपका आदर करेंगे। नोट ऐसी शक्ति होती है जिसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से इन्हें रखना चाहिए। तो जैसे कि दोस्तों क्या होता है, बहुत से लोग होते हैं रुपए पैसे कमाते हैं और कमा कर अपने गले में ही, अपनी दुकान पर ही सारे पैसे छोड़ कर आते हैं, अपने घर में नहीं लाते हैं। ऐसा नहीं करना है आपको। कुछ ना कुछ, चाहे एक रुपये का सिक्का ही आप उस अपने रोज़ की कमाई का लेकर आएँ, लेकिन आपको घर तक उस सिक्के को ज़रूर लाना है। चाहे एक ही लाएँ, चाहे पाँच का लाएँ, चाहे दस का लाएँ, चाहे आप पूरी कमाई ला रहे हो तो पूरी कमाई भी लाएँ, लेकिन घर में ज़रूर लेकर आना चाहिए। कभी भी खाली हाथ कमाई करके नहीं आना चाहिए आपको। जब भी आप आएँ तो आपको कभी भी जो जब भी बाज़ार से आएँ कभी, तो कभी भी खाली हाथ नहीं आना चाहिए, बरकत नहीं होती है। चाहे आप एक टॉफ़ी ही लेकर आएँ, चाहे कोई पत्ती ही तोड़ कर ले आएँ, लेकिन कभी भी खाली हाथ आपको घर में नहीं आना है। जैसे सुबह से निकले हैं, शाम को घर में घुस रहे हैं, खाली हाथ घुस रहे हैं, तो इस तरह से कभी भी नहीं आना चाहिए। चाहे एक टॉफ़ी ही आपको बाज़ार से लेकर आनी चाहिए। और दोस्तों क्या करना है, किस दिशा में आपको रखना है और कैसे कैसे करना है, मैं बताती हूँ दोस्तों। आपको जो भी आप अपने रुपए पैसे हैं आपको स्वच्छ जगह पर ही रखने हैं। जैसे कि बहुत से लोगों के पास तो गल्ला होता है, बहुत से लोगों के पास अलमीरा होती है, तो अलमीरा आपके पास है, सेफ सबके घर में होती है कपड़ों की, तो आपको ध्यान रखना है कि कपड़ों की अलमारी जो है उसमें जो गल्ला होता है हमारा पैसे रखने का, तो उसके अंदर जैसे बहुत से लोग होते हैं कीमती चीज़ें रख देते हैं, घड़ी रख देते हैं उनके साथ, और जो अपनी पर्सनल चीज़ें होती हैं वो रख देते हैं, कागजात रख देते हैं मकान के, दुकान के, या कुछ भी ऐसी चीज़ें रख देते हैं। ऐसे आपको बिल्कुल नहीं रखना है। उन कागज़ों को, उन जो कागज़ हैं आपके प्रॉपर्टी के या किसी भी चीज़ के, तो वो आपको अलग रखने हैं। किसी के जैसे होता है मुकदमे चल रहे होते हैं, उन्हें भी आप अपने धन के स्थान पर रखते हैं, आपको कदापि नहीं करना। धन की जगह सिर्फ आपको कैसे रखनी है मैं बताती हूँ आपको। आपको क्या करना है, एक गल्ला जैसे होता है, जैसे कि सभी की अलमारी में एक लॉकर होता ही है, उसे लॉकर को बिल्कुल आपको क्लीन करना है, बिल्कुल साफ़ अच्छी तरह से कर लीजिए, गंगा जल से अच्छी तरह से उसे पोंछ लीजिए। उसमें आपको क्या करना है दोस्तों, लाल कपड़ा, सफाई से लाल कपड़ा उसमें बिछा देना है। लाल कपड़ा बिछाने के बाद आपको उसमें अपने जो लक्ष्मी गणेश हैं जिसमें वो अपने दिवाली पर पूजे हैं, वो आप उसमें रख सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं। आप अपने चांदी के लक्ष्मी गणेश हैं तो वो भी स्थापित कर सकते हैं। और जो आपके थोड़े से चावल, जैसे मैंने बताया था दीपावली पे उपाय अगर आपने करा हो, पोटली बताई थी मैंने धन की पोटली, बहुत से लोग तो बना ही लेते हैं धन की पोटली, दिवाली पर अक्सर बनाई जाती है। मैंने अपनी video भी डाली थी कैसे कैसे आपको धन की पोटली तैयार करनी है, अगर आपने करी है तो वो आप रख सकते हैं, नहीं तो मैं video बताती रहती हूँ आपको। शुक्रवार को आप पोटली तैयार कर सकते हैं, अगर नहीं करी है तो मैं उसकी video आपको दे दूँगी, तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं अगर आपने जो दीपावली पर पोटली बनवाई थी मैंने, अगर नहीं बनाई है तो। तो इस तरह से वो पोटली आपको ज़रूर रखनी चाहिए अपने धन के स्थान में। बस इतना ही आपको रखना है, लक्ष्मी गणेश की मूर्ति रखनी है और आपको वो पोटली रखनी है, धन वृद्धि पोटली होती है वो, तो बरकत के लिए वो रखी जाती है दोस्तों। और उसके बाद ये आपको जो नोट है वो रखना चाहिए दोस्तों। दस दस रुपए की अगर गड्डी मिल जाती है वो भी रखना बहुत शुभ माना जाता है। अगर करारे नोटों की, आपको गंदे गंदे सड़े कल, कटे फिटे नोट बिल्कुल भी नहीं रखने हैं आपको उस गले के अंदर। आपको बिल्कुल साफ़ सुथरे जो नोट होते हैं, मतलब साफ़ सुथरे जैसे होने, बस ये है कटे फटे नोट ना हो, वो गले सड़े जो होते हैं कटे फटे नोट आपको कदापि वो नहीं रखने अपने गले के अंदर, साफ़ सुथरे नोट रखने हैं। और एक करारा नोटों की आपको बैंक में गड्डी मिल जाती है वो आप ला सकते हैं। दस दस के नोटों की जो गड्डी होती है, एक गड्डी आप अपने हज़ार की गड्डी होती है वो अपने उसमें रखिए, सेफ में, बहुत बरकत बनी रहती है उस गड्डी को रखने से, तो ज़रूर रखिएगा दोस्तों, बहुत ही शुभ होता है। अब क्या करना है कि वो दिशा आपको निर्धारित ध्यान रखना है कि किस दिशा है। दोस्तों जो बैक होती है अलमारी की वो दक्षिण दिशा की तरफ होनी चाहिए और जो उसका मुख खुलेगा वो उत्तर दिशा की तरफ खुलना चाहिए। vastu के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा शुभ दिशा मानी जाती है। जो पीठ होती है उसकी गले की, समझ गए आप कि वो दक्षिण दिशा की ओर होनी चाहिए और जो मुख हो वो उत्तर दिशा की तरफ खुलना चाहिए। और जब भी आप नोट गिने या पैसे निकालें, कभी भी चप्पल पहन के आपको नहीं निकालने हैं, माँ लक्ष्मी का अनादर होता है। बहुत ही छोटी छोटी बातें हैं, कुछ लोग तो मानते हैं इन बातों को, कुछ लोग नहीं मानते हैं। जो नहीं मानते हैं फिर उन्हें इन चीज़ों का अभाव रहता है हमेशा। तो इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा मानना चाहिए। ये साक्षात माँ लक्ष्मी होती हैं, बहुत ही चंचल होते हैं, जैसे माँ लक्ष्मी चंचल होती हैं ऐसे ही ये नोट बड़े चंचल होते हैं। अगर आप इन्हें ढंग से रखते हैं, अच्छे से रखते हैं तो ये टिके रहते हैं, अगर नहीं रखते हैं तो ये किसी न किसी बीमारी या किसी भी उसके ज़रिए ये हमारे घर से चली जाती हैं लक्ष्मी। तो आपको विशेषकर लाल कपड़ा अगर ना हो तो दोस्तों चुन्नी जो होती है माता रानी की, उस चुन्नी में भी आप बांध कर ये रख सकते हैं। आप लपेट कर रखिए, जब भी आपको निकालना हो बड़ा कपड़ा ले लीजिए, अगर ज़्यादा नोट है तो उसमें भी आप इस तरह से रख सकते हैं, नहीं तो आप जो लाल कपड़ा बिछाया है उसके ऊपर अच्छे से रखने हैं आपको। और साफ़ सफाई का विशेष कर ध्यान रखना है दोस्तों। इसके अलावा अगर आपको कुछ पूछना हो तो ज़रूर पूछिएगा। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को।